बोलो बाई क्या बनाऊं एक आलु चार्ट चार्ट्रिया अब मतों क्या बनाओ तो और मेरे भाई लोग क्या आल castle है और सब के उम्मीद है सारे के सारे भाई लोग एकदमं मस्त होगे aur आगे भी एकदम मस्त होगे तो फाइनली गाई समय से की तरह एक और दिन एक और बहुत ही कमाल का वीडियो लेके मैं आ चुका हूँ हाँ कॉंग्राइचुलेशन इसलिए क्योंकि भाई आज के इस वीडियो में आप लोग को हमारे इंडिया सर्वर के अंदर आने वाले अवैसे अभी तो हमारे गेम के अंदर लगी विल डिसकाउंट इवेंट आरक है बट फिर वियार मुझे अपकमिंग मिश्टी शॉप इवेंट के रिगार्डिंग काफी सारी लिक्स मिली है तो आप लोग चिंता मत करो और आज के इस वीडियो को देखो आज मैं आप लोगं दैं फिर दो काइस हम लोग बात करेंगे हमारे गेम के अंदर आने वाले काफी सारे और भी अपकमिंग पेड इवेंट अफ कमिंग फ्री इवेंट के वारे में वाव आज आजका वीडियो वाव नहीं बहुत ज़ादा वाव है क्योंकि यार अभी हम लोग सीधा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारे गेम के अंदर आने वाले अपकमिंग एक रिंग इवेंट के बारे में जी हाँ तो गाईस पहले आप लोग स्क्रीन में ये वला रिंग इवेंट देखो तो गाईस अभी आप लोग स्क्रीन में ध्यान से देखो ये जो यार आप लोग डिंग इवेंट स्क्रीन में देख पा रहे हो भाई अभी के टैम पे हमारे free fire के बहुत सारे सरवर के अंदर ये रिंग इवेंट आ रख है बागी अभी guys देखो हमेशा ही मैं हर एक event के regarding अपने honor review आप लोगो जरूर देता हूँ तो अगर यार अभी मैं आप लोगो इडिनो बंडल के ring event के regarding अपने reviews दूँ तो भाई देखो मुझे तो इडिनो बंडल काफी जाद अच्छा लगा इसलिए guys मैं तो अपकमिंग ये डिनो बंडल के ring event के लिए बहुत ही जाद excited हूँ एड़ आप guys आप लोग भी जरा अपने reviews comment section ने बताना है कि आप लोग ये अपकमिंग डिनो बंडल के ring event के लिए excited हो या फिर आप लोगो कोई फरक नहीं बढ़ रहा है जी हाँ तो guys सभी आप लोग स्क्रीन में ध्यान से देखो ये जो royal आप लोग अभी स्क्रीन में देख पा रहे हो हमारे India server के अंदर next यही वाला royal आने वाल है और वैसे guys आप लोग को पता ही होगा इस royal का review में आप लोग को काफी बार पहले भी करवा चुका हूँ बट यार जो जो मेरे नए viewers हैं मैं उन सभी लोग को बता दू ये जो royal आप लोग स्क्रीन में देख पा रहे हो ये royal हमारे India server के अंदर आएगा 8 तारिक के दिन यार इस royal में हम लोग को total 4 remote देखने को मिलेंगे जिसमेंसे एक रहे का boni fumes emote, एक रहे का heart broken emote, देन अगला रहे का minded emote और at the end guys हम लोग को इस royal के अंदर the collapse emote देखने को मिलेगा अब भाई आप लोग कुछ भी कहो, ये royal है तो यार बहुत ही कमाल गा क्योंकि यार इसके अंदर available सारे के सारे emotes काफी जादा अच्छे है और वैसे खेर यार क्योंकि इस royal का review मैं आप लोग को पहले भी करवा चुका हूँ और हाँ अभी भी मैंने आप लोग को इस royal का लगबख सारा ही information दे दिया इसलिए गाईस अभी हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यार अभी हम लोग बात करतें OB43 अपडेट के कोई चेंजिस के बारे में मैं आप लोग को गाईस पहले ही बता रहा हूँ मैं OB43 अपडेट के फालतों चेंजिस के बारे बात नहीं करूंगा बलकि जो यार बहुत ही जदा important changes है वही बताऊंगा जिहां तो गाईस अभी आप लोग स्क्रीन में multiplayer skyving देखो आए एरोप्लेन के बगल में ही वो skyving चल रहा है और इस skyving में यार एक नहीं दो नहीं बलकि चार-चार लोग सवार है बेसिकली यार बुरा squad इस skyving के अंदर आ सकता है बागी वैसे यार अगर हम लोग या skyving को देखे तो भाई ये बहुत ही ज़ादा funny लग रहा है क्योंकि एक बंदा तो भाई पीछे लटका हुआ है पर जो भी हो यार skyving बहुत कमाल गया फिर तो गाईसे को update की बाद हम लोग को हमारे game के अंदर cyber mushroom भी देखने को मिलेगा जो हमें काफी यादा फाइदा देने वाल है जैसे की गाईसे cyber mushroom हम लोग को heal करेगा आप लोग देखो यहाँ पर जो मेरी hp हो कम है और यार अभी मैं cyber mushroom को suit करता हूँ तो यार खुद पर खुद मेरी hp बढ़ रही है साथी साथ मेरी ep भी बढ़ रही है लिटरल यार यह cyber mushroom बहुत ही आदा बढ़ी है फिर तो यार हम लोग को game के अंदर यह cyber mushroom heal के साथ साथ एक cyber mushroom speed भी देखने को मिलेगा और यार यह जो scan वाला cyber mushroom है जैसे आप लोग इसको suit करोगे यार आप लोग के आसपास सारी के सारे enemy scan होके आप लोग को पता चल जाएंगी कि कहां कहां पर है और इसके बाद जो guys हमारा battle royal के अंदर अगला change हो है वो है भाई जो हमारा arsenal रहता है वो हमेशा ही open रहेगा भाई कोई की की जरोद नहीं है सीधा आप लोग जाओ arsenal तुम लोग को खुला मिलेगा वहाँ सारी की सारी loot available रहेंगी फिर guys जो इसके बाद हमारा BR का अगला change है वो है born to fight अब यार यह born to fight वाला जो change है इसमें आप लोग जैसे ही land करोगे तो भाई आप लोग के हाथ में पहले से ही UMP गन होगी तो भाई आप लोग उतरते ही enemy को मार सकते हो भाई यह बहुत तकड़ा change है फिर यार अगले change में हम लोग को यार BR के अंदर एर श्ट्राइक देखने को मिलेगी हाँ मतलब जो हमारे डेंजर जोन है यह return आने वाल है फाइनली गाइस अब मेरे को लग रहा है कि old free fire return वाले changes कुस तो करीना गेम के अंदर कर रहा है भाई बहुत अच्छा changes है यह करीना का अल्राइट गाइस देखो अभी मैंने आप लोग को op43 update special VR rank के काफी सारे अच्छे अच्छे changes के बारे बताया उमीद है आप लोग को यह changes पसंद आ होंगे खैर वैसे अभी तो हम लोग को in-game और भी बहुत सारे changes देखने को मिलेंगे बट यार अगर मैं तुम लोग को एक ही वीडियो में सारे के सारे changes के बारे बता दूँगा तो फाल तुम्हें यार तुम लोग बोर हो जाओगे आप लोग चनल को subscribe कर लेना बाकि अभी तो यार हम लोग वीडियो में आगे बटते और बात करते हैं आज की वीडियो के most important topic के बारे में जो कि है भाई हमारे इंडिया सर्वर के अंदर आने वाला upcoming mystery shop event तो गाईज देखो अब लोगों को पता होगा हमारे इंडिया सर्वर के अंदर अभी के टैम पे अल्रेडी एक discount event अवेलिवल है जो कि है lucky will discount event और यार यह discount event भी काफी अदाव must है जर वैसे guys अभी जब मैं data mining कर रहा था तो मुझे हमारे गेम की फैल के अंदर से lucky will discount event का ending soon वाला poster मिला हाई जब एक से दो दिन बचेंगे तो हमारे गेम के अंदर automatically ही एंडिंग सुनवाला poster add हो जाएगा बागी मैं जानता हूँ इसका हमारे mystery shop event से कोई relation नहीं है वो तो भाई मुझे बस आज हमारे गेम की फैल के अंदर से ending सुनवाला poster दिखा तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया खेर अभी हम लोग mystery shop event की बात कर रहे तो भाई हमार यह 3 server है इंडिया बंगलादेस और सिंगापोर server यहाँ पर यार mystery shop event पांथ दिसंबर को आया था बट उसके बाद यह जनवरी मन्त में तो mystery shop नहीं देखने को मिला है इसलिए सबी लोग अभी के टैम पे जानना चाहते कि क्या हम लोगों को इस मन जनवरी में हमारे गेम के अंदर mystery shop event देखने को मिलेगा या फिर इस मन mystery shop event नहीं आने वाल है सो फाइनली गाईस देखो मैं आप लोगों को बता दू हमारे इंडिया सर्वर की फाइल के अंदर या अभी के टैम पे पूरे 100% कंफर्म mystery shop event के लिक्स अवेलिवल है हाला कि यार अभी तेक गरीना ने हमारे इंडिया सर्वर की फाइल के अंदर mystery shop event का कोई poster एट नहीं किया है कोई confirm date एट नहीं किया है बट यार mystery shop event की काफी सारी PNG हमारे गेम की फाइल के अंदर अवेलिवल है और भाई देखो वो PNG सारी की सारी broken form है इसलिए मैं आप लोगो इस स्क्रीन में PNG नहीं दिखा सकता भाई strike आ सकती है मुझे दिखाने पर तो basically यार अगर मैं point to point आप लोगो बताऊ तो भाई बहुत ही अधा high chances है कि हम लोगो mystery shop event हमारे इंडिया सर्वर के अंदर इसी जनवारी मन्ती की एंडिंग में कुछ 20-25 सारी के बीज में देखने को मिलेगा हाँ यार देखो नॉर्मल सी बात है गरीना हमारे गेम की फाइल के अंदर उसी event की PNG एट करता है जो event हमारे गेम के अंदर बहुत जल्द आने वाला होता है अब क्योंकि मुझे mystery shop event की PNG मिली है तो 100% confirm है कि हम लोगो इस मन्ती के एंडिंग में mystery shop event देखने को मिल जाएगा बाकि यार अगर अगर आप लोगो mystery shop event का confirm date जानना है mystery shop event का review देखना है या फिर mystery shop event का poster देखना है या फिर कोई सब प्री एक्सेज एड होगा तो भाई मैं आप लोगो सब कुछ का review करवा दूँगा इसलिए आप लोग चैनल को subscribe करो बाकि अभी तो यार मेरे पास mystery shop event का जितना भी information था मैं आप लोगो सब कुछ बता चुका हूँ अब यार देखो ये बंदे ने क्या लिखना चाहा है वो मैं समझी गिया यार ये बंदा लिखना चाहता था कि भाई emote party event कब आएगा so finally guys देखो मैं आपको बता दू इस मन्त तो हमारे game के अंदर emote का लग रोयल आने वाल है बड़ा भी guys हमारे game की file के अंदर emote party event के कोई भी leaks नहीं है तो इसलिए यार हम लोग आगे वड़ते और बात करते हैं हमारे अगले comment की जिस comment में बंदा लिखते है एडवान सर्वर में लग रोयल का आएगा बताना अरे यार भाई ये चीज़ मुझसे बहुत सारे बंदे पूझ रहे है तो देखो guys ऐसा कुछ नहीं होता है एडवान सर्वर हमारे free fire game से थोड़ो सो different server होता है जिसमें की हम लोग को upcoming OB update के जो leaks वगरा होते हों दिये जाते हैं और हाँ एक और चीज़ एडवान सर्वर को हमारा permanent server नहीं है अभी कुछी डाइम बात एडवान सर्वर क्लोज हो जाएगा और फिर आप लोग इस एडवान सर्वर को नहीं खेल पाओगे आप लोग से कल तब तक के लिए बाबाई टेक कियर